गाँव में बनाते तो बोले कि हो देखा नाचत ही फिर बिल्कुल मैं टूट गई थी उस टाइम, बहुत रोती थी। उन लोगों का ऐसे मानना है कि जो वो वीडियो बनाते हैं उनका कोई इज्जत नहीं होता है।
कि आपको एक बार किसी ने किडनैप किया था?
पाँच से दस मिनट अभी ज़्यादा अगर कोई भी बात है उसको अगर ज़्यादा दिमाग से सोच देंगे ना तो बिल्कुल बेहोश हो जाते हैं।
पहले आपने क्या सोचा था कि आपको वीडियो लाइन में ही आना था या कोई और भी?
नहीं, मेरा सपना था आर्मी लाइन में जाना।
आप क्या रिलेशनशिप में हैं? आपका कोई बॉयफ्रेंड है? नमस्कार, मैं हूं raftaar और आप सब देख रहे हैं in'STaR। तो कैसे हैं आप सब? अरे हाँ हाँ, आप ही से बात कर रहे हैं। अगर हालचाल बताने का मन कर दे तो नीचे कमेंट बॉक्स में अपना हालचाल लिख दीजिएगा। खैर, आते हैं मुद्दे पे। आज का जो हमारा एपिसोड है, जो फर्स्ट एपिसोड है इस शो का, वो है वो एक ऐसी लड़की के बारे में है जो सीजन का नाम है अपकमिंग स्टार। वो भी एक अपकमिंग स्टार होने वाली है क्योंकि उसका फॉलोअर जो है तेज़ी से बढ़ रहे हैं और बहुत अच्छा काम कर रही है। तो देर ना करते हुए चलिए हम आपसे उनसे मिलवाते हैं, the one and only queen tanya. आप कैसी हैं क्वीन जी?
मैं बढ़िया हूँ।
और आपके फैन हैं जो आपको टेक्स्ट लिखते हैं, मैसेज लिखते हैं, उनमें से एक सवाल था कि आप जो है कब से वीडियो बनाना स्टार्ट कर रही हैं?
मैं वीडियो बनाती थी जब मैं फाइव क्लास में थी तब।
ओके।
उस टाइम मैं टाइम पास करती थी, जो कि किसी को नहीं पता था कि मैं वीडियो बनाती हूँ, नहीं पता था।
जी। घर पे भी किसी को नहीं पता था? ओके।
धीरे से एक दिन किसी ने भाई से बोला, तो भाई आया डांटा, मम्मी से बोला, मम्मी ऑफिस गई थी।
ओके।
फिर मम्मी बोली क्या हुआ, क्यों मारे?
जी।
मैं <laughs> एक्सेप्ट कर ली कि मैं वीडियो बनाती हूँ। फिर सब लोग बोले कि नहीं ये गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए, लड़की है लड़की की तरह रहे, इज्जत है, क्योंकि जो लड़कियाँ वीडियो बनाते उन लोगों का ऐसे मानना है कि जो वो वीडियो बनाते हैं उनका कोई इज्जत नहीं होता है।
जी। जी।
तो मैं बहुत रोई थी क्योंकि मेरा सपना था वीडियो बनाना। उस टाइम तो मैं टाइम पास करती थी, लेकिन अब आके जब मुझे लोगों ने सपोर्ट किया तो मुझे बहुत अच्छा लगा वीडियो बनाना में।
जी।
मैं अभी भी चाहती हूँ कि मैं बहुत आगे जाऊँ, बहुत काम करूँ।
जी, मतलब लोगों का जब से प्यार आपको मिलने लगा है तब से ये जो है आपका पैशन बन गया है। इससे पहले आपने क्या सोचा था कि आपको वीडियो लाइन में ही आना था या कोई और भी?
नहीं, मेरा सपना था आर्मी लाइन में जाना, बट मैं गई थी मामा यहाँ, मेरा छत पे <laughs> गिर गई थी, मेरा दोनों हाथ टूट गया, उसके वजह से मैं नहीं
आर्मी बनना चाहती थी? वाह। अच्छा, हाथ टूट गया उसके बाद से फिर कभी ट्राई ही नहीं किया? फिर
नहीं मैंने एनसीसी ज्वाइन करने की कोशिश की, बट उसमें लोग छाट दिए, सब सर बोले कि नहीं हो सकता। फिर सोर्स, हाँ, लेकिन फिर भी सोर्स हुआ तो सर बोले कि यहाँ पे आप ज्वाइनिंग कर लेंगी, बट आर्मी में वहाँ कैसे करेंगी?
फिजिकल फिटनेस फिजिकल की वजह से। ओके। जी।
मैं बोली कि सही बात है। फिर बिल्कुल मैं टूट गई थी उस टाइम, बहुत रोती थी। फिर बस ऐसे पढ़ाई करते थे। जब नाइन्थ क्लास में आए फिर हम वीडियो बनाने लगे, फिर स्टार्ट किए।
जी।
उस टाइम
तो जब से वीडियो बना रही हैं तब से फिर आर्मी की तरफ आपका ध्यान गया ही नहीं।
गया नहीं गया।
उसके बाद से अब आपने ये सोचा, अच्छा आपका फ्यूचर प्लान क्या है इसको लेके कि आप इस वीडियो को कंटिन्यू रखना चाहती हैं?
या।
अच्छा, आगे ये कह सकते हैं कि तान्या जी जो हैं आगे आपको मूवी में भी देखने को मिल सकती हैं और फिल्मों में भी देखने को मिल सकती हैं। तो अभी तक कोई काम मिला आपको भोजपुरी इंडस्ट्री में?
काम मिला है बट हम अपना पहले प्रोफ़ाइल बनाना चाहते हैं।
अच्छा मतलब जिस टाइप का मिला है काम वो आप काम नहीं करना चाहती हैं।
नहीं चाहते, हाँ। अभी
यही ना जैसे कि साइड रोल वगैरह या छोटे छोटे रोल।
नहीं साइड रोल नहीं मिला है, लीड करने के लिए छोटा-मोटा एल्बम बट मुझे मेरा सपना है कि मैं काम करूँगी तो बड़ा काम करूँगी।
अच्छा एल्बम नहीं करना चाहती हैं आप?
करना चाहते हैं बट अभी छोटे-मोटे लेवल पे करना चाहते हैं।
एक लेवल पे करना चाहती हैं ना कि किसी के साथ भी मतलब ओके ओके।
हाँ, नहीं तो ऐसा बहुत सारा मिला बट हम कैंसल कर देते हैं।
जी तो कहाँ तक पढ़ाई की हैं आप तान्या जी?
अभी मैं 12th का पेपर दी हूँ जिसमें के 2 पेपर छूट गया।
अच्छा वीडियो के चक्कर में आप पढ़ाई छोड़ दे रही हैं।
नहीं, मेरा तबीयत खराब था, तो एडमिट थी, उसकी वजह से पेपर छूट गया, तो फिर इस साल एडमिशन लूँगी 12th में।
अच्छा ओके ओके ओके। सबसे पहले किस प्लेटफॉर्म पे आपने वीडियो बनाया था?
सबसे पहले मैंने लाइकी पे बनाया था।
लाइकी पे बनाया था उसके बाद से बाकी सारे प्लेटफॉर्म पे भी बनाया था आपने वीडियो।
हाँ।
आप बलिया से निकल के अभी बनारस शिफ्ट होके और यहाँ प्रॉपर रह के वीडियो बना रही हैं तो इसके बारे में गांव वाले तो कुछ ना कुछ तो कहते होंगे। और ऐसा कोई परिस्थिति जैसे आप जूझी हूँ आप हमारे दर्शकों से बताएं।
ऐसा होता है जब हम गाँव जाते हैं, 1-2 दिन के लिए घर जाते हैं बट रह नहीं पाते हैं।
जी।
लोगों की बात सुन के बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चले जाते हैं। वो मतलब हम यहाँ सिटी में अगर वीडियो बना रहे हैं, तो लोग ये बोलेंगे कि हाँ, रील्स बना रहे हैं, रील्स शूट कर रहे हैं और वही हम लोग गाँव में बनाते हैं तो बोलेंगे कि देखो नाचत हिया।
हम्म हम्म।
लोग ऐसे ऐसे बोल देते हैं।
नच नचतिया
हाँ, नाचत तो इसकी वजह से मतलब घर पे भी कोई सपोर्ट नहीं करता था।
हम्म।
जब से मेरा 1 लाख हुआ है तब से सब सपोर्ट कर रहे हैं। घर में अब मम्मी करती है, मतलब रिलेशन में कोई नहीं करता था।
और रिलेशन में कोई नहीं करता था और शुरू से मतलब मम्मी आपके सपोर्टर रही हैं आपके सपोर्ट कर रही जी।
नहीं, सब लोग ये बोलते नहीं, शुरू से नहीं। मैं बलिया में 4 महीने अकेले खुद रूम लेके अकेले रहती थी।
बलिया में रह के ही आपने रूम लेके और वीडियो बनाना स्टार्ट किया। चार महीने में कभी लगा नहीं आपको कि आपको वापस घर जाना चाहिए और जिद छोड़ देनी चाहिए ये वीडियो बनाने की?
जब हम सोचे कि जब हम बाहर पैर निकाल दिए हैं, तो फिर हम इस काम में सक्सेस होके ही रहेंगे।
अच्छा तो अभी आपके घर वाले फिर मान गए हैं? अब जाती हैं घर पे आप?
हाँ, अब जाते हैं।
अब जाती ये कितने दिन पहले की बात है?
ये आज से 7-8 महीने पहले की बात है।
बस सात आठ महीने पहले की बात है। अच्छा आपको था कि मुझे वीडियो बनाना ही बनाना है चाहे उसके लिए कुछ भी हो जाए। तो आपको उस चार महीनों में आपका कौन हेल्प किया था और किसने आपको बढ़ावा दिया कि हाँ ठीक है मैं तुम्हारे साथ हूँ कुछ भी हो जाए मैं तुम्हारे साथ हूँ और आगे आपके साथ चलूँगा?
उसमें मेरी दीदी थी जो कि मुझे बहुत सपोर्ट की, बड़ी बहन।
आपकी बड़ी बहन।
उस टाइम मुझे कोई बात नहीं करता था, उस टाइम बस वही बात करती थी, वही सपोर्ट भी करती थी।
जी।
जो मुझे पैसे की ज़रूरत थी वो देती थी। वो और मेरे 3 फ्रेंड हैं, जो कि मैं उनसे जान से ज़्यादा प्यार करती हूँ।
और तीनों फ्रेंड आपके सपोर्ट किए और आपकी दीदी के सपोर्ट की वजह से जो है आप बलिया से फिर यहाँ बनारस शिफ्ट हुई और अभी जो है बनारस और घर जाती रहती हैं। अभी आपके घर में कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको लेके?
घर पे नहीं है बट रिलेशन वालों को है, गाँव वालों को है।
इतना क्यों है? वीडियो तो बहुत सारे लड़कियां और भी बनाती हैं।
तो सोच-सोच की बात होती है ना।
मतलब ये लगता है कि राजपूत की लड़की है तो राजपूत की लड़कियाँ वीडियो नहीं बना सकती हैं।
ओके। अच्छा मैंने एक और चीज़ें सुनी थी कि आपके शायद पापा नहीं हैं। तो आ, उनके आ, ना होने के बाद भी आप यहाँ तक पहुँच ही हैं। तो आपकी मम्मी का क्या आ, सीन रहा आपके साथ आपके लाइफ में?
मम्मी भी बहुत मानती है। मम्मी भी मेरी मतलब किसी के भी घर वाले नहीं चाहेंगे कि वो इस लाइन में जाए, क्योंकि अभी जो भी हुआ अब मम्मी सपोर्ट करती है, पहले कोई नहीं करता था। और मैं पापा की बात आई तो मैं पापा को खुद नहीं देखी हूँ, जो कि एक साल की थी तभी वो डेट कर गए।
मैंने ये सुना है कि आप कुछ दिन पहले विनय भैया से बात हुई थी वो भी बता रहे थे कि आप स्वस्थ कम और हॉस्पिटल में ज़्यादा रहती हैं। इसका क्या लॉजिक है?
क्योंकि मैं डिप्रेशन में बहुत ज़्यादा रहती हूँ।
डिप्रेशन में। बता रहे थे कि आपको जो है कुछ चीज़ों की बीमारी भी है ऐसा कुछ बता रहे थे लोग। ऐसा सुनने में भी आया है।
हाँ है, जब मैं ज़्यादा अगर सोच देती हूँ, पाँच से दस मिनट अभी ज़्यादा अगर कोई भी बात है उसको अगर ज़्यादा दिमाग से सोच देंगे ना तो बिल्कुल बेहोश हो जाते हैं, यही प्रॉब्लम है।
मतलब डिप्रेशन की बीमारी है आपको। ठीक है। अच्छा आ, मैंने कहीं देखा था या सुना था किसी से अब ये इसमें कितनी सच्चाई है और कितना झूठाई है तो आप ही डिक्लेयर कर सकती हैं कि आपको एक बार किसी ने किडनैप करने की कोशिश की थी या किडनैप किया था ऐसा कुछ? ऐसा कुछ?
हाँ छोटी थी उस टाइम। <laughs> भाई का मेरा बर्थडे था।
ओके कितने साल की थी आप?
नौ दस साल की यही है, याद नहीं बट छोटे थे इतना याद है।
जी जी।
इकतीस जनवरी की बात है, भाई का बर्थडे था, मैं दूध लेने जा रही थी बड़े बाबा के घर पे और शादी थी पास ही में, तो हम बोले कि अंधेरा हो गया था और उसी टाइम ये सब बच्चा चोरी का चल रहा था ना।
जी जी। अच्छा अच्छा।
हाँ तो उसी टाइम हम गए दूध लेने के लिए, बोलेरो आई तो हमको लगा कि शादी उदी का घर है तो सब आता जाता होगा।
हाँ।
उसी में गाड़ी से निकला और मेरा हाथ पकड़ लिया, हम डर गए बिल्कुल। जिस पे पैर रख के बैठा जाता है, मैं पैर उसी पे रख के, और दोनों साइड जंगल था, खेत भी था, तो हम खेत में गिर गए, उसमें राखी था।
हाँ।
तो फिर जब मैं ऐसे गिरी तो राखी हाथ में आया, तो मेरा राखी लेके उसके आंख में फेंक दी और मैं जंगल जंगल भग गई थी।
अच्छा। अच्छा तो ये मतलब सच में हुआ था आपके साथ?
सच में हुआ था, ये हकीकत बात है।
चलिए अगर उस दिन ये ना बची होती तो शायद हमारे साथ इस टाइम ना बैठी होती इनको कोई लेके चला गया होता। लेकिन ऊपर माता रानी की कृपा है कि जो आप यहाँ पे बैठी हैं। अच्छा आपको खाने में सबसे ज़्यादा क्या पसंद है?
खाना कम खाते, चिप्स ज्यादा खाते हैं।
<laughs> ये चीज़ें हमको पता थी इसीलिए हमने ये पूछा है। अच्छा ये हमारा जनता का सवाल था और आपके वीडियोस में ऐसे कमेंट भी आते होंगे लेकिन आपको तो टाइम है नहीं कि आप पढ़ सके तो उसके लिए हम बैठे हैं पढ़ने के लिए। और एक किसी ने लिखा था कि आपके जो वीडियो हैं इसलिए वायरल होते हैं और आपके फॉलोअर जो है इसलिए जल्दी से बढ़ रहे हैं क्योंकि आप जो है पारुल जी के जैसे दिखती हैं। आपको लोग पारुल समझ के जो है और लाइक करता है कमेंट करता है और फॉलो करता है। तो इसके इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे आप?
ये तो सच्चाई है कि लोग मुझे भी पारुल यादव समझते हैं, क्योंकि कल के बाद जब मऊ जिला पे गाना आया प्रमोशन के लिए हम लोग गए थे, तो दीदी सामने बैठी थी गाड़ी में और हम पीछे बैठे थे, तो उनको छोड़ के सब मेरे को लेके चले गए, यही पारुल यादव है।
अच्छा। ठीक है। ठीक है। कि यही पारुल हैं। डिफरेंस उनको पता ही नहीं चला कि आप पारुल हैं या वो पारुल हैं।
सब लोग मतलब बोल रहे हैं कि पारुल यादव आ गई, पारुल यादव। फिर मैं बोली कि पारुल दीदी गाड़ी में, फिर मैं आई दीदी को लेके गई।
हाँ तो फिर वहाँ पे आपका क्लियरेंस हुआ। अच्छा तो आपको कैसा लगता है जब आपको कोई पारुल जी के नाम से बुलाता है या फिर उनके उनके ज़रिए आपको पहचानता है कि ये पारुल जैसे दिख रहे हैं?
काफ़ी लोग मेरे को उनके ज़रिए पहचानते हैं, काफ़ी लोग। ये तो मैं मतलब कुछ मेहनत मैं भी की हूँ, लेकिन हद से ज़्यादा सपोर्ट मेरे को दीदी की है, बहुत ज़्यादा।
ओके।
जब तीस हज़ार फॉलोअर्स था तब मैं बनारस में पैर रखी थी और आज उनके वजह से, मेरे टीम की वजह से यहाँ हूँ और आपके साथ बैठी हूँ, आपसे बातें कर रही हूँ।
नहीं बहुत बढ़िया बहुत बहुत बधाई हो इनको कि इतना संघर्ष करके और यहाँ तक पहुँची हैं। तो आ, मैं तान्या जी ये पूछना चाहता हूँ आपको ऐसा नहीं लगता कि हम हमारा खुद नाम होना चाहिए हमारा तान्या सिंह जाने ना कि पारुल यादव की वजह से जाने ऐसा?
लोग मुझे भी जानते हैं, उनको भी जानते हैं, दोनों लोग को जानते हैं, क्योंकि वो मेरे साथ भी अपने आईडी पे वीडियो डालते हैं, मैं खुद भी डालती हूँ।
ठीक है।
तो मेरा तो अभी फॉलोअर्स कम है, उनका तो ज़्यादा है, उनका तो मिलियन है।
ज़्यादा है।
तो जो उनको जानते हैं वो मेरे को जानते हैं, जो मेरे को जानते हैं उनको जानते हैं।
तान्या जी आप किस किस प्लेटफॉर्म पे वीडियो बनाती हैं?
मैं instagram पे, यूट्यूब पे, Facebook पेज पे
किस नाम से आईडी है आपका Facebook पे?
Rajput Tanya Singh, YouTube Tanya Singh official और इंस्टा पे queen Tanya eight three nine.
आ, मैं अपने सारे दर्शकों से जो in star club देखते हैं उनसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि इनके यूट्यूब Facebook और instagram पे जाके फॉलो करें। अच्छा आप instagram इन्फ्लुएंसर हैं इतना सारा फॉलोअर है आपका और instagram पे आप वीडियो बनाती हैं तो बहुत सारे गाना भोजपुरी में जो है अश्लील और गंदे गाने बन रहे हैं तो उस पर आप कैसा रिएक्ट करती हैं? आप क्या गा, गंदे गानों का अश्लील गानों का बढ़ावा देती हैं या फिर उनका विरोध करती हैं उस पर नहीं बनाती हैं?
हम ये बोलना चाहेंगे कि अगर अश्लील गाना आ रहा है, लोग अश्लील गाना ही तो पसंद करें तभी तो आ रहा है ना।
अच्छा तो अश्लील गाना आ रहा है आप उस पर वीडियो बना रही हैं मतलब कहने का मतलब ये है कि सब लोग बना रहे हैं तो उस पर आप भी बनाएँगी।
हम भी बनाएँगे और अश्लील गाना चल ही रहा है, वही हम अश्लील बनाए two million six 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 million चला जा रहा है, सेवन मिलियन चला जा रहा है, वही अच्छा गाना है मैं बना रही हूँ तो यही दस हजार बीस हजार यही तो आ रहा है,
अच्छा मतलब अच्छा आज अच्छे गाने बनाने पे जो है व्यूज़ नहीं आते हैं और अश्लील गाने बनाने पे जो है जब अश्लील चल रहा है तो अश्लील ही बनाओ।
व्यूज कम आते हैं। तो पब्लिक अश्लील ही तो पसंद, अश्लील हम बनाई।
ऐसा ऐसा कोई थॉट नहीं है आपका जो हम थोड़ा चेंज कर दें इस माहौल को थोड़ा भोजपुरी को बदल दें थोड़ा अलग नज़रिए से लोग देखें जो कि हमारा टैग लाइन भी है इस शो का। हमारा यही है कहना कि भोजपुरी को कहे सब अपना ऐसा टैग लाइन भी है।
देखिए अश्लील गाना रहता है, बट जो भी मैं एक्टिंग करती हूँ उसका एक्टिंग बहुत ही सही रहता है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि गाना जो अश्लील है, लोग एक्टिंग भी अश्लील करते हैं, लेकिन ऐसा मेरा कुछ नहीं रहता है।
ठीक है वो अच्छी बातें हैं।
आप मेरा चेक कर सकते हैं।
हाँ मैंने देखा है आपका कई सारा वीडियो देखा है।
और मैं ज़्यादा साड़ी में ही वीडियो बनाती हूँ, क्योंकि यूपी हाँ यूपी बिहार के लोग मुझे साड़ी में ही पसंद करते हैं।
वीडियो हाँ छोटे शॉर्ट ड्रेस में कम बनाते हैं जी। ठीक है, लेकिन हमारा अपने चैनल के माध्यम से ये कहना रहेगा आपसे कि अगर इस पे थोड़ा सा देखा जाए, आप एक कदम बढ़ाएंगी इस इसके चलते कि हम थोड़ा सही वीडियो बनाएंगे तो बाकी लोग भी थोड़ा पीछे पीछे आएंगे, क्योंकि सबके देखने से सबके
तो बनाते हैं, हम बनाते हैं, दोनों बनाते हैं।
दोनों बनाते हैं। मेरे कहने का मतलब ये था कि थोड़ा अश्लील थोड़ा कम किया जाएगा तो अश्लील गाने भी बनने बंद हो जाएंगे मेरे ख्याल से।
अब जब अश्लील गाना ही आ रहा है तो बंद कैसे होगा?
बाकी ये भी पॉइंट करने वाली बात है, अगर जनता जो है अश्लील गाना ही पसंद करेगी तो
जब सिंगर लोग ही अश्लील निकाल रहे हैं तो हम लोग तो क्रिएटर लोग हैं।
सही बात है। जिस ग्रुप से आप वीडियो बनाते हैं, जिस ग्रुप में रह के, तो उस ग्रुप को ज्वाइन किए हुए कितना दिन हो गया आपका?
छः मंथ।
और इस ग्रुप में कौन कौन है?
पारुल यादव, गौरव कुशवाहा, सुशांत सिंह, सुधांशु राय, विवान वर्मा, नगेंद्र चौहान।
इतने लोग हैं और सबका काम अलग अलग है।
नहीं, सब लोग सब लोग रियली हाँ सब लोग वीडियो और एक मैं भी उतारने <laughs> मैं अपने को बोल रही थी ना।
सबका सब लोग वीडियो ही बनाते हैं। ओके, अच्छा अच्छा अच्छा, सही है सही है, ये अपने को आदमी भूल ही जाता है। अच्छा, सबसे लास्ट सवाल जो है मेरा ये है कि आप क्या रिलेशनशिप में हैं? आपका कोई बॉयफ्रेंड है?
नहीं।
ओके, क्योंकि आप बहुत सारा जो वीडियो बनाती हैं बहुत लोगों के साथ में, तो लोग उससे कंबाइन करके किसी आप दोस्त के साथ बनाती हैं, उससे कंबाइन करके लोग कमेंट करते हैं कि ये इनका बॉयफ्रेंड है, ये ऐसा है वैसा है।
नहीं, मैं देखिए जो है मेरी टीम के लोग हैं, क्योंकि मुझे फालतू काम में कोई
अभी इंटरेस्ट नहीं है, आगे चल के हो जाएगा।
नहीं है।
तो मतलब जो भी
अब गारंटी नहीं है होगा कि नहीं होगा।
तो जो भी दर्शक हमारे वीडियो देख रहे हैं उनका ये फुल चांस है कि चांस मार सकते हैं तान्या, queen tanya जी पे। तो आप लोग बिल्कुल मत घबराइए, तान्या जी जो हैं वो सिंगल हैं, आप लोग बिल्कुल चांस मार सकते हैं।
हाँ एकदम एकदम।
हाँ, कोलैबोरेशन ये एक्सेप्ट करेंगे नहीं, मैसेज एक्सेप्ट करेंगे नहीं, वो अलग ही बात है।
<laughs>
अच्छा, जाते जाते आप आ, आ, कुछ हमारे जनता को कहना चाहेंगी?
हाँ, जैसे आप लोग मुझे instagram पे इतना प्यार दुलार देते हैं, यूट्यूब पे देते हैं, Facebook पेज पे देते हैं, वैसे आप लोग in star को भी दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए। लव you all.
और थोड़ा सा मुझे भी फॉलो कर लीजिए, नीचे मेरा भी लिंक कहीं इधर ही आ रहा होगा जहाँ भी है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का जो हमारा ये शो देखे, यहाँ तक आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए। इन फ्यूचर भोजपुरी का और भी सारे बहुत सारे एपिसोड आने वाले हैं। अभी तो ये शुरुआत है, आगे आपको आप जिस भी क्रिएटर का इंटरव्यू चाहते हैं हमारे चैनल पे, वो कमेंट बॉक्स में जाके उनका हैशटैग और नाम लिख दीजिए, हम उनका जो है अगले एपिसोड में उनका वीडियो बनाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद और मिलते हैं आपके नेक्स्ट एपिसोड में। हमनी के ये बात कहना, भोजपुरी के सब केहू कहे अपना।
हमनी के इहे बा कहना, भोजपुरी के सब केहू कहे अपना।